Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों आज मैं ये मेकअप लुक करने वाली हूँ और इस वक्त जो मेरी आंखों में आप ये ब्लू आई शेडो, थोड़ा थोड़ा ग्रीन टोन जो देख रहे हैं, ये मैं एक eyeshadow palette का review करने वाली हूँ। इस वजह से मैंने ये मेकअप ट्राई किया और मुझे ऐसा चाहिए उतना अच्छा नहीं लगा, बट ठीक है, अगर आप ब्लू कलर की साड़ी पहन रहे हो या आपको बहुत ज़्यादा फ़ोटो शूट कराना है अपना थोड़ा सा स्पेशली फीचर्स को हाईलाइट करके, तो आप ये आई शेडो अप्लाई कर सकते हो। अदरवाइज इसका कोई जो सिंगल शेड है ये अप्लाई कर सकते हो wedding party फंक्शन के लिए या कभी भी। तो ये है eyeshadow palette एन के की जो बर्थडे केक है nicka K की, और ये 11.7 ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ में आती है। और ये पैलेट वैसे तो 599 रुपीज़ की आती है, लेकिन ये मुझे 50% ऑफ पे मिली थी और मैंने इसे नायका से लिया था। आप भी इसे परचेज कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसके विषय में तमाम जानकारी जो है वो देख सकते हैं। इसमें कई सारी eyeshadow palettes जो है आती है, बट आपको मैं इस पैलेट का जो शेड है वो दिखा देती हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं। तो एक चीज़ बोलूँगी, पहले आप मेकअप देख लीजिए, फिर मैं आपको इसके विषय में बताती हूँ।
तो दोस्तों यहाँ देख रहे हैं मेरा फेस, आप मैं पहले लिप बाम अप्लाई कर रही हूँ। ये लैक्मे का लिप टिंट लिप बाम है और बहुत ही सॉफ्ट सा शेड आप अप्लाई करें लिप बाम का कोई भी। उसके बाद में वैसे तो फेस मॉइस्चराइज है मेरा, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा ड्राई स्किन मेरी हो जाती है मॉइस्चराइज करने के बाद भी, उन एरियाज़ पर अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि ये मेकअप स्पेशली विंटर्स के लिए है और लॉन्ग लास्टिंग मेकअप है। तो आज मैं मेकअप में कुछ एक्सपेरिमेंट्स जो है वो कर रही हूँ, जैसे कि मैं एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज़र वापस अप्लाई कर रही हूँ। तो फेस पर, मुंह के आसपास और अंडर आई एरिया में स्पेशली अप्लाई कर रही हूँ, आंखों के ऊपर भी, ताकि स्किन बहुत अच्छे से प्रेप हो जाए। ये बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो कोई शीट मास्क लगाएं या सेरम लगाएं या फिर अच्छे से फेस पर एसेंस भी अप्लाई कर सकते हो ज़्यादा मॉइस्चराइजेशन के लिए। और उसके बाद अब मैं ले रही हूँ ये pore minimiser primer from Sugar, और आप कोई भी अच्छा मिनिमाइज़र प्राइमर ले सकती हैं पोर्स के लिए, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है तो मेकअप को ऑक्सीडाइज नहीं करेगा। आप चाहें तो किसी भी अच्छे ब्रांड का ले सकती हैं, अफोर्डेबल से हाई एंड तक अवेलेबल है मार्केट में। अब मैं फिट मी फाउंडेशन का ये शेड ले रही हूँ, ये वार्म बेज शेड है मेरा, एंड आप यहाँ देख सकते हो मैं इसको प्रॉपरली अप्लाई कर रही हूँ। ये लिक्विड फाउंडेशन है और बहुत अच्छे होते हैं लिक्विड फाउंडेशन फेस के लिए, और अगर आपको नेचुरल फ्लॉलेस मेकअप चाहिए तो। लेकिन ये मैट पोरलेस फाउंडेशन है तो कहीं ना कहीं ये ना बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देता है। तो अगर आपकी स्किन ड्राई भी है तब भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अच्छा मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद।
और मेकअप की खूबी सबसे अच्छी तभी दिखाई देती है जब आप उसको बढ़िया ब्लेंड करते हो बेस को। तो फेस पर अप्लाई करने के साथ साथ ब्यूटी ब्लेंडर पे जो लगा रहता है एक्सेस, आप उससे नेक पर भी अप्लाई कर सकते हैं। दोनों कान पर अप्लाई करें, कोई भी एरिया स्किप ना करें फेस और नेक का, ताकि इवन स्किन मिले आपको दोस्तों। और बहुत ही अच्छे से सेट करने के लिए अब मैं ले रही हूँ, पहले मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और ये कंसीलर है शुगर का कैपेचिनो। मैं इसको ट्रायंगल शेप में अप्लाई कर रही हूँ अनड्राई एरिया पर और इस तरीके से ज़्यादा अच्छा लुक आता है अगर आप इतने एरिया में अप्लाई करते हो फेस पर कंसीलर। और कंसीलर से थोड़ी सी ज़्यादा ब्राइटनेस या हाईलाइटिंग भी मिल जाती है और जो फेस पर अनइवननेस रहती है ना वो भी छुप जाती है। तो सही तरीका है ये, आप इस तरीके से कर सकते हो। हाईलाइटिंग अगर आपको ज़्यादा नहीं चाहिए, लेकिन मैं यहाँ full coverage makeup कर रही हूँ, इस वजह से मैंने ये अप्लाई किया है इतना ज़्यादा। और जहाँ जहाँ कंसीलर है उसको डैब करके मैं अच्छे से प्रेस कर ले रही हूँ ताकि एरिया हाईलाइट भी हो जाएंगे और जो लुक है वो भी ज़्यादा अच्छा और बेटर हो जाएगा। तो ऐसे करके आप अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो। और अगर आपको नहीं जम रहा है कि छोटा ब्यूटी ब्लेंडर से ही आप कर पाते हो तो आप मिनी ब्लेंडर ले सकते हो। बड़े ब्लेंडर से कई बार आंखों में लग जाता है फाउंडेशन। अब मैं फिटमी का ये मैट मैट <laughs> नहीं, मेबेलिन फिटमी का ये लूज़ पाउडर ले रही हूँ एंड ये मैट लुक पे आता है। और यहाँ आप देख रहे हैं मैंने इसका मीडियम शेड लिया है और ये बहुत ही डार्क नहीं है, बहुत ही लाइट शेड नहीं है, तो फाउंडेशन से थोड़ा डार्क कलर है ये। वैसे तो लोग ब्राइट कलर लेते हैं लेकिन फेस फिर अलग दिखाई देने लगता है बॉडी की स्किन से। तो मैं ना आज थोड़ा डिफरेंट तरीके से इसको सेट करने वाली हूँ। थोड़ा सा मैंने येलो टोन ले ली फेस पर और अब मैं एलेनॉर का ये कॉम्पैक्ट ले रही हूँ जो फाउंडेशन से बिल्कुल मैच करता हुआ कलर है। इससे सेट करते हुए मैं पूरे के पूरा जो ये फेस पर लूज़ पाउडर मैंने लगाया है इसको डस्टिंग करते समय ब्रश की सहायता से मैं ना इसको इवन करूँगी तो बिल्कुल लुक एकदम से बराबर शेड में आएगा। और ये लास्ट में ऐसा करने से, दो शेड मिक्स करने से लास्ट में जब मेकअप कंप्लीट होता है ना तो बहुत अच्छा गेटअप आता है। और इस तरीके से मैंने इसको डस्ट कर लिया है। तो ब्रश की सहायता से राउंड राउंड करते हुए ये बहुत ही नेचुरल फिनिश देता है। और हल्के येलो टोन में बदलने के बाद वापस मैं एलेनॉर के कॉम्पैक्ट से अपने फेस के कॉम्पैक्ट को इवन कर रही हूँ, जिससे सारी येलोनेस जो है वो मिक्स होकर के प्रॉपर एक स्किन का शेड बना सके। और ये मेकअप बिल्कुल केकी नहीं होता दोस्तों, अगर आप ब्लेंडिंग अच्छे से करते हो और डस्टिंग, डस्टिंग मतलब अगर आप ब्रश लेकर के उसको अच्छे से रिमूव कर रहे हो ना एक्सेस प्रोडक्ट को, तो फिर फेस का जो लुक है वो ज़्यादा अच्छा आता ही आता है। तो ये आप देखिए मैं बहुत ही अच्छे से इसको बढ़िया तरीके से रिमूव कर रही हूँ और ये जितना भी कॉम्पैक्ट और लूज़ पाउडर है उसका ऑलमोस्ट एक जैसा लुक आ गया है। अब इसके बाद मैं स्पूली की सहायता से इसको क्लीन कर रही हूँ ब्राउज़ को। ये मेरा शुगर का ब्राउ डिफाइनर है और आप यहाँ देख सकते हैं ये ब्राउ शेपर है। सो, आप कोई भी अच्छा ब्रश ले सकते हो क्लीनिंग के लिए या ब्राउ ब्रशेस जो आते हैं उनकी सहायता से भी। अब मैं ये nicka K की eyeshadow palette ले रही हूँ, बर्थडे केक, और ये eyeshadow palette बड़ी ही ब्राइट सी है और इसके विषय में मैं वीडियो के लास्ट में डिस्क्राइब करूँगी ही करूँगी, मैंने आपको बताया था। तो सबसे पहले मैं ये रियल टेक्निक का जो बड़ा सा ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूँ ना, इससे आई शेडो और पाउडर सेट किया जा सकता है। तो इससे पहले मैं पूरे के पूरे क्रीज एरिया पर अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ और ये येलो शेड में ले रही हूँ। ये मैट कलर है तो काफ़ी अच्छा सा लुक आ रहा है और आई शेडो का ही तो पूरा खेल होता है। कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा परफेक्ट बन जाती हैं, कई बार थोड़ा इधर उधर हो जाता है, क्योंकि हर बार हम कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं और मैं तो करती ही हूँ मेकअप में, क्योंकि बार बार आप एक ही चीज़ नहीं कर सकते, हर बार कुछ नया ट्राई करेंगे तो शायद सीख सकें। और अब इसके बाद मैं इसका शेड ले रही हूँ कॉर्नर वाला जो ये एक्वा ब्लू कलर है और इसको मैं इन कॉर्नर्स पर आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं हल्का सा ब्लू जो है मेरे कुर्ते से मैच करता हुआ है ये और बहुत प्यारा लग रहा है। बट ये मैट कलर है दोस्तों, आप चाहें तो ये दो येलो और ब्लू के कॉम्बिनेशन से ही आई शेडो लुक क्रिएट कर सकते हो, बट मैं ऐसा नहीं करने वाली हूँ। मैं यहाँ पर तीन ब्लू शेड लेने वाली हूँ। दूसरा ये मीडियम लाइट कलर है और ये हल्का सा इस तरीके से मैं उन्हें अप्लाई किया है। ये हल्का सा शिमरी टाइप का शेड है, बट कोई बात नहीं, ये थोड़ा ज़्यादा लाइट लग रहा है और थोड़ा शाइन भी कर रहा है। ब्लेंडिंग का ही खेल होता है, आप जान लीजिएगा, जितना आई शेडो आप परफेक्टली ब्लेंड करोगे उतना अच्छा लगेगा। अब मैं ये डार्क पर्पल कलर ले रही हूँ और इस तरीके से आउटर आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ, कॉर्नर्स पर। और इसको ना ये शेड्स बिल्कुल पिगमेंटेड नहीं है, ब्रश ब्रश से अप्लाई करने पर तो बिल्कुल, लेकिन आप देख रहे हो बहुत हार्डली मुझे इसको स्मज करना पड़ रहा है, तब जा कर के ऐसा लुक आ रहा है। और फेस पर ये गिर रहा है पाउडर जो है, तो ये तो हट जाएगा ब्रश की सहायता से। सबसे अच्छी चीज़ यही होती है, एक्स्ट्रा फेस पर अगर आप लूज़ पाउडर लगा लेते हो उसकी, उससे अगर आई शेडो गिरता है तो आप उसे रिमूव ईजीली कर सकते हो और फेस का जो बेस है वो ख़राब नहीं होता। तो ये आई शेडो पर्पल जो है आप देख रहे हो मैं काफ़ी ज़्यादा ले ले करके लगा रही हूँ, बट फिर भी ना ये ऐसा जो उतना लग नहीं पा रहा है। तो दोस्तों इसके मैट कलर्स तो अच्छे हैं, लेकिन अगर आप सोचो कि शाइनी वाले जो शिमरी शेड है ये बिल्कुल मुझे समझ नहीं आए, क्योंकि इस तरीके से अगर आप इतना ज़्यादा रब करेंगे स्किन पर तो फिर कहीं ना कहीं आँख पे फ़र्क पड़ता है और स्किन में जो है जलन सी होने लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं बार बार इसको अप्लाई करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन ये शेड जम नहीं रहा है और स्किन पर उतना बैठ नहीं रहा, इसका पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। पहले मैंने सोचा था कि सिर्फ इन्हीं आई शेडोज़ से ही मैं आई शेडो का लुक क्रिएट कर लूँगी, क्योंकि ये बड़े ब्राइट पॉपी शेड्स दिख रहे हैं, बट ऐसा नहीं है दोस्तों। तो अब मैं वापस इस ब्लू को अप्लाई कर रही हूँ ताकि थोड़ा दे, देखिए डार्क दिखाई दे। तो अभी ये ठीक लगा। अब मैं ब्रश की सहायता से इसको रिमूव कर रही हूँ ताकि ये एक्सेस जो है वो हट जाए। तो आप चाहें तो इस इतने आई शेडो पर भी आप आई लाइनर लगा सकते हो, लेकिन ये उतना खिल नहीं रहा है सामने से देखने पर। तो मैं इसको वापस से जो मीडियम ब्लू शेड है उसको लेकर के और वापस पर्पल कलर लेकर के इसके कॉर्नर्स को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। और ये करने के बाद मैं ना इसका येलो शेड लेकर के वापस इसको स्मज करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि ये शेड्स एक दूसरे में अच्छे से मर्ज हो सकें। और इस समय मैंने जो मेरी थ्रेडिंग है ये अच्छे से फिनिश्ड नहीं है, इस वजह से भी eye makeup में भी प्रॉपर समझ ना आ रहा हो, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हो गई है, तो ये भी कराना है। बट मैं आपको आई शेडो का लुक दिखा रही हूँ। तो लोअर लैश लाइन पर भी देखिए मैं अप्लाई कर रही हूँ ये ब्लू कलर, तो ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप मत ट्राई करिएगा इस पर ब्लू। बट फिर भी इसके बाद में मैंने एक्सेस को रिमूव करके अपने ब्राउज़ को फिल करने का सोचा। और यहाँ आप देखिए मैं ले रही हूँ शेड जेरी ब्राउन, और ये शेड शुगर का ही है, sugar arc arrival brow shaper, और इसमें आता पाउडर भी है और इसमें स्मजर भी साथ में आता है। तो ये थ्री इन वन प्रोडक्ट है। लेकिन जो ब्राउज़ को और ज़्यादा डार्क करना हो तो ब्राउ पाउडर अलग से भी आता है शुगर का। और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अच्छे से इसको पहले ड्रॉ कर रही हूँ, थोड़ा थिक लुक ही अच्छा रहेगा। और अगर मैं पहले भी बना लेती तब भी हाईलाइटिंग अगर करती ब्राउ बोन एरिया की तो ये तब भी थोड़ा सा तो इसको करना पड़ता ही है, फिनिश देनी पड़ती है बाद में। तो ये करने के बाद मैं इसको स्मज कर रही हूँ, आप देखिए अच्छे से स्मजिंग हो जाती है इसकी सहायता से। तो जितना हो सके आईब्रो पेंसिल जो है आप उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए कि आप किस तरीके से उसकी फिलिंग कर रहे हो, और इनका शेप भी आपके फेस के फीचर्स के अकॉर्डिंग हो तो ज़्यादा बढ़िया लुक आता है दोस्तों। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसको अप्लाई कर लिया। अब इसके बाद मैं इसका जो ब्राउ पाउडर है जेरी ब्राउन ही, इससे फिलिंग कर रही हूँ और ये काफ़ी अच्छा है। मैंने आपको दिखाया था जब ये न्यू लॉन्च हुआ था, बहुत टाइम हो चुका है, और थोड़ा डार्क प्रोवाइड करा देता है ब्राउज़ का लुक और अच्छा लगता है। लेकिन आप एक्सेस मत लीजिएगा क्योंकि इसके ब्रश पर थोड़ा ज़्यादा लग कर आ जाता है बाहर, तो आप उसको एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को डस्ट कर सकते हैं। एंड ये अप्लाई करने के बाद भी मुझे स्मजिंग की ज़रूरत पड़ी स्पूली की सहायता से, ताकि ये इवन लुक प्रोवाइड कर सके। लेकिन ये फ़ोटोग्राफ्स में बहुत ज़्यादा अच्छा लुक देता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। और अगर थोड़ा डार्क हो भी जाए तो आप उसको ईयरबड की सहायता से जो है रिमूव कर सकते हो। अब इसके बाद मैंने वापस आई शेडो का जो है शेड लिया है पिंक, और इससे मैं लोअर लैश लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ ताकि ब्लू और पिंक मिल कर के थोड़ा सा बरगंडी टाइप का शेड बन सके और फिर ये लोअर लैश लाइन जो है और अच्छी सी लगे, ब्राउनिश हो जाए थोड़ा। इसके बाद में अब मैंने ये लिए हैं दोस्तों टी एस के दो आई ग्लिटर, और ये प्रेस्ड ग्लिटर है। इसमें मैंने ये ब्लू कलर लिया है और ग्रीन कलर। इनका इंडिविजुअल वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप चेक करिएगा। तो मैं ये दो शेड इसमें अप्लाई करने वाली हूँ। तो आउटर साइड में मैं अप्लाई कर रही हूँ ब्लू कलर, जो कि पर्पल आई शेडो के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। तो ये मैं फिंगर की सहायता से ही अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि ये प्रेस्ड ग्लिटर है और काफ़ी काफ़ी अच्छे हैं और इनकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। उसके बाद में मैं ले रही हूँ ग्रीन कलर, और ये ग्रीन कलर बहुत सुंदर है। ये इनर आईलिड पर मैं अप्लाई कर रही हूँ, आप यहाँ देखिए इस तरीके से। तो ग्रीन और ब्लू को जब मैं स्मज करूँगी बीच में तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक देगा, बिल्कुल मोर पंख जैसा कलर आने लगता है और ये बहुत अट्रैक्टिव लगता है फ़ोटोज़ में। सबसे बड़ा खेल इसकी ब्लेंडिंग का ही है। अगर इधर उधर थोड़ा एक्सेस भी लग जाए तो उसको ब्रश की सहायता से या हाथ से इस तरीके से आप रिमूव कर दीजिए और फिर ये बहुत अच्छा लगने लगता है। eye makeup में या फिर मेकअप में कोई रूल नहीं होता दोस्तों, मेरा ये मानना है। जो हमें अच्छा लगे, जो हमें हमारे ऊपर अच्छा लगे, बिल्कुल वो ही ट्राई करना चाहिए। लाइक आप अगर कोई चीज़ फॉलो कर रहे हो, कोई ट्रेंड फॉलो कर रहे हो, तो ट्रेंड को सेट करने के लिए भी किसी ना किसी को डिफरेंट मेकअप लुक क्रिएट करने होते हैं या कुछ नया ट्राई करना होता है। तो मेरा यही मानना है कि किसी चीज़ को फॉलो करने के बजाय आप उसमें कुछ नया क्रिएट करिए, कुछ नया बनाइए। तो जो क्रीज़ मेकअप होता है, कट क्रीज मेकअप, उससे कहीं ज़्यादा अच्छा मुझे ये लगता है क्योंकि थोड़ी देर बाद इससे फेस बहुत अच्छा लगने लगता है। अब मैं ले रही हूँ शुगर का ये फेस पैलेट और ये कॉन्टोर पैलेट है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका मैट ब्रॉन्ज़र मैं अप्लाई कर रही हूँ फेस के फीचर्स को शार्प करने के लिए, नोज़ को शार्प कर रही हूँ। और इसका ब्रॉन्ज़र बिल्कुल हुला जैसा ब्रॉन्ज़र है, लेकिन हुला ब्रॉन्ज़र थोड़ा ज़्यादा अच्छा वर्क करता है, वो ज़्यादा पिगमेंटेड है दोस्तों। यहाँ पर आप देखिए एक्सेस को मैंने रिमूव कर दिया और उसके बाद में अगर आपका फोरहेड भी मेरी तरह ज़्यादा बड़ा है तो आप इस तरीके से कर सकते हो थोड़ा सा स्मजिंग और अपने फीचर्स को बिल्कुल इक्वली दिखा सकते हैं। उसके बाद मैं इसी पैलेट का ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। ये ब्लश जो है वो ज़्यादा डार्क लुक नहीं देता है, बहुत सॉफ्ट पीची पीची सा पिंक पिंक सा नेचुरल सा लुक देता है, तो इसलिए मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। बहुत पास से अगर आप देखेंगे तो दिखाई देगा, लेकिन दूर से ये बिल्कुल नेचुरल लगेगा, तो ये अच्छा लगता है। लेकिन फिर भी थोड़ा डार्क ब्लश जो है वो अच्छा लगता है। सबसे इम्पॉर्टेंट, मैंने अब रूम की एक लाइट ऑफ कर दी है और आप देखिए अब मैं अपने बालों को क्लीन कर रही हूँ, जो मैंने आपको हैक दिखाई थी। सबसे पहले आप ले लीजिए कोई भी एक मस्कारा जो कि रिटायर्ड मस्कारा हो और उसके ब्रश की सहायता से अपने बालों को आप क्लीन कर लें जिनमें फाउंडेशन और पाउडर भर जाता है। यहाँ पर आप देखिए कितने अच्छे तरीके से मैंने इसको लगा लिया है और ये देखिए, तो इसके बाद में मैंने रूम की लाइट जला दी है। अब आप देख सकते हैं मैं सिफोरा का ये मिनी मस्कारा ले रही हूँ और इससे अपनी आई जो आई लैशेज़ हैं इनको क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ग्लिटर तो इस पर गिर ही जाता है और फिर ये उतना अच्छा लुक नहीं देता है जितना हम सोचते हैं। तो यहाँ पर इसको अप्लाई करने के बाद मैंने वापस से ले लिया है लोटस का आईलाइनर और ये कलर केक आईलाइनर है। इस तरीके के आई शेडो लुक पर आप कोई अच्छा सा ब्लैक आईलाइनर ही लगाएं और आईलाइनर को जितना हो सके फ़ाइन तरीके से लगाएं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा विंग निकाल रही हूँ और अच्छे से इस आईलाइनर को अप्लाई कर रही हूँ। आईलाइनर अप्लाई करते समय अगर आपके पास पेशेंस नहीं है, लाइक आप थोड़ा सा भी धैर्य नहीं रख सकते कम से कम एक मिनट का, तो आपका आईलाइनर अच्छा नहीं लगेगा। जितना हो सके धीरे धीरे आराम से आईलाइनर लगाने की कोशिश करें और उसके बाद में आई मेकअप ऑलरेडी इतना अच्छा लगने लगता है कि मस्कारा की उतनी नीड नहीं होती, लेकिन फिनिशिंग के लिए मस्कारा चाहिए होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया तरीके से मैं इसको धीरे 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 अप्लाई कर रही हूँ ताकि ये सड़े नहीं। अगर ये थोड़ा सा भी मोटा पतला हो गया तो फिर इसका जो आंखों का जो गेटअप ये आ रहा है ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। रही बात आई शेडो की दोस्तों, तो आ, ये ग्लिटर की वजह से ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब मैं इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट कर रही हूँ। शैम्पेन शेड लिया है मैंने शुगर की eyeshadow palette का। यहाँ देखिए आप, ये हल्का सा रोज़ गोल्ड कलर है। तो जो लोअर लैश लाइन पे मैंने ब्लू कलर अप्लाई किया था वो पिंक अप्लाई करने की वजह से ब्राउन में चेंज हो गया और कॉम्पैक्ट अप्लाई करने की वजह से वो बहुत ही सॉफ्ट ब्राउन में चेंज हो गया। अब मैं लैक्मे का nine to five lip liner apply कर रही हूँ। ये न्यूड कलर है और यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड इसके बाद में आज मैं बहुत दिन बाद लिप लाइनर अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसी कलर की लिपस्टिक अप्लाई करनी है और ये लिप लाइनर काफ़ी ज़्यादा अच्छा और लॉन्ग लास्टिंग है, तो जो लोग लिप लाइनर अप्लाई करते हैं उनके लिए ये इजी हो जाएगा। और उसके बाद मैं लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ, ब्रंच न्यूड शेड है ये लैक्मे एब्सोल्यूट मैट अल्टीमेट का, और ये एट हंड्रेड रुपीज़ की लॉन्च हुई थी लेकिन अभी ये चार सौ पचास रुपये एम आर पी पे मिल रही है।
और ढाई सौ रुपये में ये अवेलेबल हो जाती है। डिस्काउंट पे मैंने ये वापस रीपर्चेज़ की थी ढाई सौ रुपये में। तो ढाई सौ रुपये में तो आजकल लोकल लिपस्टिक भी जो है बड़ी अजीब सी मिलती हैं, आपको मिल रही है ब्रांडेड, तो आप ये ले करके देखिएगा, ये शेड बहुत अच्छा है। अब मैं थोड़ा सा फ़ैन ब्रश की सहायता से हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ और ये हाइलाइटर ओरिफ्लेम का हाइलाइटिंग ब्रश है ये, और यहाँ आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने इसको अप्लाई कर लिया। एंड उसी के साथ में हाईलाइटिंग मैंने बहुत हल्की सी की है क्योंकि मुझे कई सारे स्टेप्स फॉलो करने हैं अभी हाईलाइटिंग के। और अब मैं शुगर का ये aqua blue aqua green colour ले रही हूँ काजल का, और ये कलर्ड काजल है और इससे मैं लोअर लैश लाइन पर प्रॉपर ये काजल अप्लाई कर रही हूँ। तो ये बहुत ही अच्छा सा एक शेड ऐड कर देगा आंखों में, आंखें जो है वो बड़ी बड़ी नज़र आने लगेंगी। तो अगर आप मॉडलिंग के लिए या फिर किसी चीज़ के लिए फ़ोटोशूट करा रहे हो तो इस तरीके की आंखें बहुत ही ज़्यादा इंटेंस लुक लगता है, बहुत अच्छी लगती हैं। और ये देखिए डॉलू यहाँ पर खेल रहे थे, पीछे आ गए, मैंने इन्हें पकड़ लिया तो अब ये जाने की ज़िद कर रहे हैं। और डॉलू बहुत ज़्यादा क्यूट है, आप यहाँ देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा। और अभी इनकी तबीयत भी ठीक है। तो अब मैं ले रही हूँ शुगर का ये मेकअप सेटिंग स्प्रे, और ये ना आ, ये वाला मैंने लिया है फॉर हाई फॉर हाईलाइटिंग और इल्यूमिनेटिंग वाला है। तो यहाँ आप देख रहे हैं बहुत ड्यूई सा लुक देता है, हाईलाइटिंग में थोड़ा सा गोल्ड वाला लुक मिल जाता है, बट मैं यहाँ पर ले रही हूँ सिर्फ ड्यूई के लिए। और आप चाहें तो मेकअप सेटिंग स्प्रे स्प्रे कर सकते हैं डायरेक्टली, लेकिन ये वाला जो मेकअप सेटिंग स्प्रे है ना, इसका स्प्रे बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। मैंने इसको कई बार किया है तो मेकअप मेल्ट होने लगता है, लेकिन ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से तो ये काफ़ी इजीली लग जाता है और लॉन्ग लास्टिंग भी हो जाता है। और जब भी मैं ये आई ग्लिटर अप्लाई करती हूँ तो ऐसे ही मेकअप सेटिंग स्प्रे इस्तेमाल करती हूँ। और इसके बाद मैं वापस अपने फेस को दिखा रही हूँ लो लाइट में, आप देख सकते हो। और अब मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, जो कि एक एक यही स्टेप रह गया है मस्कारा का ही। तो ये मैं लॉरियल का लैश पैराडाइज मस्कारा इस्तेमाल कर रही हूँ। इसका इंडिविजुअल रिव्यू मैंने अपलोड करके दिखाया था। ये पानी से और नहीं निकलता है और नॉर्मल मेकअप रिमूवर से भी नहीं निकलता। इसको आपको रिमूव करने के लिए मेकअप रिमूवर बाम की आवश्यकता पड़ेगी। तो लैशेज़ का ध्यान रखिएगा, हल्की फुल्की टूटती भी हैं कई बार जब आप सही मेकअप रिमूवर इस्तेमाल नहीं करते। तो इसको अप्लाई करने से पहले आप मेकअप रिमूवर बाम ज़रूर ले लीजिएगा, या अच्छा मिज़ला वाटर जैसे कि आप ले सकते हैं गार्नियर का, या फिर सेंसी बायो एच टू ओ ले सकते हो। तो ये मैंने अप्लाई कर लिया है अच्छे से मस्कारा, और वापस मैं हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ ताकि मेरे फेस के फीचर्स और अच्छे से शार्प दिखाई दे सकें। तो ये मेकअप सेटिंग स्प्रे अप्लाई करने के बाद थोड़े से लाइट हो जाता है मेकअप और थोड़ा ज़्यादा ड्यूई लुक मिलने लगता है फेस को, केकी बिल्कुल नहीं लगता। तो देखिए मैंने फाउंडेशन, लूज़ पाउडर वगैरह जो भी चीज़ें अप्लाई की थी उनसे ओवरऑल मेकअप लुक काफ़ी अच्छा आया है। वापस एक और लाइट जलाने पर रूम का गेटअप और मेरे फेस का गेटअप आप देख ही सकते हो। ज्वेलरी मैंने पहनी है आजियो की और ये मैंने वीडियो में शेयर किया था मेरे चैनल पर अनदर वीडियो, तो ज़रूर चेक करिएगा। मेकअप लुक कैसा लगा है ये ज़रूर बताएं। थैंक यू सो मच दोस्तों। और जूड़े में भी ये अच्छा लग रहा है।
तो दोस्तों ये जो eyeshadow palette है ना nicka K की birthday cake eye shadow palette, इसे आप ले सकते हो अगर आपको ये तीन सौ रुपये तक मिल जाए, यानी कि टू नाइन नाइन तक मिल जाएगी ये। जब भी डील चले तो आप इसे खरीद सकते हो। और दूसरी बात, ये eyeshadow palette के जो मैट कलर्स हैं वो ज़्यादा अच्छे हैं बजाय शिमरी शेड्स के। इन सारी पैलेट्स में मुझे यही दिक्कत लगी है और कहीं ना कहीं मैं सारी पैलेट्स से एक एक मेकअप लुक करूँगी। उम्मीद करती हूँ कि मैं कर पाऊँ, क्योंकि प्रैक्टिस से ही सारी चीज़ें ठीक होती हैं दोस्तों। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होती है मेकअप के लिए और जब आप कोई चीज़ सीखना शुरू कर देते हैं धीरे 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 आप एक ना एक दिन परफेक्ट हो ही जाते हैं। तो मेरे साथ भी यही है, मैंने कोई क्लास नहीं की है तो इसको प्लीज़ जज मत करिएगा मेकअप को दोस्तों। हाँ, रही बात मेरे मेकअप की, तो मेरे मेकअप की, मेरे फोटोग्राफ भर की और ठीक ठाक मेकअप मैं अपना कर ही लेती हूँ, लेकिन इस तरीके का मेकअप तो कभी भी कोई भी बाहर करके नहीं जाता। लेकिन फोटोग्राफ्स आपको क्लिक करनी हो, मेकअप लुक बनाना हो तो बिल्कुल आप ये आई आई शेडो लुक जो है वो ट्राई कर सकते हो। It's very nice shade. तो यहाँ पर आप देखिए मुझे मैट कलर्स अच्छे लगे और मैं आपको वन बाय वन दिखा देती हूँ। जैसे कि ये जो पिंक वाला है, ये आप देखिए यहाँ पर मैं आपको इनका पिगमेंटेशन चेक करा रही हूँ साथ में ही। एंड uh, सबसे पहले पिंक uh, यहाँ से ले लेती हूँ। ये एक पैलेट में ही दो पिंक दे रखे हैं और दूसरे वाले पिंक को मैं आपको दिखाऊंगी कि इन दोनों में क्या अंतर है। तो देखिए इनमें कोई अंतर नहीं है, सिर्फ ये तो मतलब माइनस सा अंतर है, आंखों पे जाके तो वो बिल्कुल पता नहीं चलने वाला है दोस्तों। उसके बाद ये शेड आ गया है आपका हल्का orangey peachy, so this is here. And अब बात करती हूँ मैट ब्लू की। सो ये ये काफ़ी पिगमेंटेशन के साथ में आया है और लास्ट वाला जो बचा है ये है येलो, जो कि ये भी मैट है दोस्तों। येलो भी मुझे अच्छा लगा, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर। तो ये eyeshadow palette के शेड्स जो हैं वो ये हैं। तो रही बात इसमें जो तीन शेड हैं शिमरी, तो इनको मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगी। फर्स्ट जो है ये ब्लू वाला है, यहाँ पर देखिए, ठीक है। और फिंगर से जो शेड निकल आते हैं ब्रश की सहायता से, ऐसा उतने नहीं भी निकलते। मैं मानती हूँ कि इसके मैट का पिगमेंटेशन अच्छा है, लेकिन नहीं नहीं मतलब मैं ये कहूँ कि ये इसका पर्पल वाला शेड है और ये डार्क पर्पल है। आप यहाँ देखिए एक सेकेंड, ये कुछ कुछ हुडा ब्यूटी के जो eyeshadow palette है ना छोटे वाले, उनके ड्यूब्स हैं, लेकिन जो ओरिजिनल चीज़ होती है, लाइक जो अगर किसी चीज़ का पे कर रहे हो और आपको मिलता है तो समझ आता है उस चीज़ का। बाकी ये टीनेजर्स के लिए अच्छा है या बिगिनर्स के लिए, मैं कहूँगी सॉरी, बिगिनर्स के लिए ये eyeshadow palette अच्छी है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि ये सबके लिए अच्छी है, मतलब ठीक ही है। मैट लुक अच्छे हैं इसके और शिमरी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, बहुत स्किन को अजीब से रिंकल्स दिखते हैं स्किन में। मतलब अब जैसे कि क्या है, देखिए एक चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ। मेरे पास है एक ये पैलेट, दिस वन कलबार की न्यूड पैलेट है ये, और ये है न्यूड ट्वेल्व। ये लॉन्च हुई थी तब मैंने ली थी। इससे भी मैंने बहुत मेकअप लुक किए हैं और इसका review मैंने आ, किया था, बट डेमो के साथ नहीं किया है, वीडियोस में शूट ज़रूर किया है इससे। तो ये इसमें पिगमेंटेशन बहुत है, मतलब अगर मैं प्राइस पे कर रही हूँ तो मुझे मिलती है चीज़, ऐसा ही है बस। तो ओके ओके है, ओके अगर आप डिस्काउंट पे पाते हैं तो बढ़िया है, लेकिन छः सौ रुपये में मैं इसे ख़रीदने को नहीं बोलूँगी। इसके बजाय आप कोई ढंग का eyeshadow palette एक लीजिए, लेकिन सॉलिड लीजिए, भले ही एक आई पिग, आई पिगमेंट हो आपके पास। तो ये जो ग्लिटर मैंने यूज़ किए हैं, आपने मेकअप लुक में देख ही लिया है कि मैंने किस ब्रांड के ग्लिटर यूज़ किए हैं। So thank you so much दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर बताइएगा, और आगे भी मैं कोशिश करूंगी इसी तरीके से बहुत सारे eyeshadow palettes मेरे पास हैं आजकल, तो उनके review आपके साथ शेयर कर सकते हैं। और मेरा बैंगल कलेक्शन ज़रूर देखिएगा। Thank you, please follow me on Instagram and Facebook.